आज एक बार फिर हम डिसकस कर रहे हैं बैटरी सेग्मेंट के बादसा अमर राजा बैटरी के बारे में आज मैं आपको तीन नेगेटिव तीन पोजिटी पॉइंट बताऊंगा अमर राजा बैटरी के बारे में management की salary यहाँ पे काफी negative मुझे लगती है वो भी मैं आपसे discuss करूँगा साथ ही में एक bonus point मैं आपको बताऊँगा कि कैसे हम अपना capital stock market में increase कर सकते है जी हाँ अगर मान लेजे मेरी capital यहाँ पे 50 लाग की है तो चाहूं तो मैं 20-25 लाग से अपना यहाँ जो capital है चैनल पे पहली बर visit कर रहे है तो चैनल को subscribe कर दीजिए नमस्कार दोस्तो मेरे नाम है कांती और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल retail investor का चैनल coming to the point एक mid cap size की company है अमर राजा बैटरी जो अपने one year high से लगबग 30% discount पे trade हो रही है इसके first में positive point की बात करू तो जो इसका average PE है पिछले 5 साल का वो है लगबग 26 का और अभी average PE से लगबग ये 40% discount पे अभी हमें मिल रही है तो ये इसका पहला एक positive point है वहीं पे इसका एक negative point भी चुपा हुआ है 5 साल में इसने कोई भी wealth बना के नहीं दिया है अपने investors को और इसने यहाला की wealth destroy ही किया है पिछले 5 सालों में और अगर आप इसका long term chart देखोगे तो पिछले 6-7 सालों में कोई भी wealth बना के नहीं दिया है कभी कभी अच्छे share भी long term के लिए 2-4 सालों के लिए consolidate करते रहते हैं एक इसमें छोटा सा positive point अगर आप देखोगे तो पूरी VCF की recovery हमें देखने को मिलती है पिछले एक महीने में तो यह है अलाकि उतना ज़्यादा positive point नहीं है क्योंकि गिरावट काफी ज़्यादा हो चुकी है share में एक और second में positive point आप से discuss करू तो March 20 में इनका sale था लगबग 6800 करोड का जोकी increase होके March 21 में 4-5% increase हुआ है 7100 करोड हो गया है और वहीं पे इसके net profit को देखते हैं तो 661 करोड से negligible decrease हुआ है केवल 2% से 647 करोड कहने का मतलब है COVID का कोई भी impact इन पे नहीं हुआ है पिछले एक सालों में क्योंकि अगर हम April 20 से March 21 तक देखते हैं तो COVID बिल्कुल अपने यहां पे चरम सीमा पे था तो कोई भी impact नहीं देखने को मिला है हाला कि sales increase हुई है 3-4% से profit decrease हुआ है negligible 2% से अब एक और अगर positive point में आपको बताऊ तो compounded profit growth जो पिछले 5 सालों में 6% है 3 सालों में 11% है लेकिन share ने कोई भी return बना के नहीं दिया है पिछले 5 सालों में sales growth भी देखते हैं 9% है 3 साल का 6% है तो यहां पे इसले भी मुझे share अच्छा लगता है balance sheet का size भी लगबग 6000 क्रोड के आसपास है लगबग 65% 70% कंपनी के पास रिजर्स है जो काफी positive हैं हम जैसे investors के लिए company में बने रहने के लिए अब negative point की बात कर लेते हैं दो negative back to back मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले company में management की salary मुझे काफी negative लगती है company's act की according जो ceiling है वो लगबग 80 करोड के आसपास है जो की management more than company's act ceiling विड़ो कर रहा है salary लगबग 90 करोड से जी हाँ 80 करोड के बदले लगबग 90 करोड salary विड़ो कर रहा है यहाँ पे management के अगर हम बात करते हैं तो इसके लिए इनोंने special resolution पास कराया है सेरोल्डर से mr. जैदेव गाला और रामा चंद्रा गाला जो इनके MDN director है उनकी salary लगबग 77 करोड है तो यह दोनों लोग भर-भर के salary ले रहे है जो मुझे समझ में नहीं आता है लेकिन ऐसा भी नहीं है कि salary भर के ले रहे है तो company खराब होगी ऐसा बिलकुल नहीं है और वहीं पर अगर इसके competitor की बात करें एक साइर इंडरस्टीज की तो वहाँ पर तो अभी अच्छा कासा profit आ रहा है लगबग 15-20% का हाला कि इसने अभी तक मोकर नहीं दिया मररा जा बैटरी ने अभी इसका share हमारा down ही चल रहा है हमारे average price से तो bonus tip मैं आपको बता देता हूँ कभी कभी यहाँ पर बड़े share भी अच्छे कासे consolidate करते हैं जैसे ITC साथ आट सालों से लगबगवई दोसों के आसपस range पे घूमता है तो हमें क्या करने चाहिए suppose मैं अपनी बात करूँ अगर मेरी 100 रुपे की capital है तो मेरा 10 रुपे लगा हुआ है AAA में AAA मिन्स एसे अमरराजा battery एसे आपका आपका हो गया और बिंदो फार्मा और एसे एक और share मेरे को ध्यान ने आ रहे तो इन 3 सेरों में हमारा अच्छा-कासा wealth फसा हुआ हुआ है जो कि हमें OD के form में मिल जाता है और अपने total investment का जो उसकी value है उसका लगबग 50% सपोज मैंने 100 रुपे में से 10 रुपे इन 300 में लगा रखे तो तीनों की बदले मैंने OD उठा रखी है क्योंकि share सभी down pay है तो share को तो हम sell नहीं कर सकते वो हमारे OD में add होता रहेगा loan against security आप अपने banker से confirm कर सकते हैं private bank इसको देते हैं और loan का rate of interest भी काफी कम है OD आपको इसमें 9-10% पे मिल जाती है तो 9-10% पे अगर पैसा उठता है तो मेरे साब से अपनी पूरी analysis करने के बाद अपने financial advisor से discuss करने के बाद हमें पूरी समझ है market की लगबग 15 सालों से हम market में है तो हम चाहे तो loan against security अपने investment पे उठा सकते हैं अगर 100 रुपे की investment है तो चाहे तो हम 50 रुपे का less उसमें उठा सकते हैं लेकिन फिर में बता रहा हूँ loan या ODA उठाने से पहले 1000 बार आपको सोचना चाहिए क्योंकि ये दो धारी तलवार है क्योंकि अगर इसको हम गलत पकड़ेंगे तो ये आके हमें ही लग सकता है अब यहाँ पे अगर promoter के holding की बात करते हैं दूसरे negative point पे आ जाते हैं तो पहले लगबग यहाँ पे देख सकते हैं 52% की holding हुआ करती थी जो कि यहाँ पे decrease करी है promoter ने और यही पे इनोंने जो इनकी company है ARBL Holding LLP इनोंने इस stake को खरीदा है तो यह उतना negative नहीं है negative मुझे क्या लगा जो इनोंने recent quarter में 10% से आपे holding अपने decrease करी है जी हाँ 10% से अच्छे खासे quantity में share सिनोंने बेचे है यह भी एक region है जिसकी वजह से share में अभी हमें consolidation देखने को मिल रहा है वीडियो आपने भी तक like ने क्या हो तो वीडियो को like कर दीजिए अगर आपने भी तक मेरा membership जोईननी के diamond membership तो 70% discount अभी भी live है केवल 199 रुपे में आप monthly जोईन कर सकते हैं जिसमें मैं आपको long term investment अपना swing trading investment साथ ही में जो भी आपकी query होती है वो मैं आपको whatsapp पे solve करके देता हूँ नीचे अमारे team का contact number है आप whatsapp पे कोई भी query है तो पूछ सकते हैं एक चीज़ का आप हमेशा धियान रखिए stock market में enter करने से पहले stock market का समझना जूरी है अब अगर D.I.E. की भी बात करते हैं तो L.I.C. यहाँ पे holding लगातार बढ़ा रही है यह भी एक मुझे positive factor लगा है जैसे यहाँ पे COVID में गिरावट आई थी तो इन्होंने 1% से यहाँ पे holding बनाई थी और उसके माद से हर एक quarter में आप देखोगे ध्यान से तो हर एक quarter में यह अपना stake जो है वो increase कर रही है जून quarter तक इन्होंने increase कर रही है कि जैसे ऐसे share में गिरावट हो वैसे वैसे हम इसमें average out कर सकते हैं